आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपको व्हाट्सएप पर नोटिफिकेशन प्रॉब्लम आ रही है या फिर आपके फ़ोन पर Whatsapp Notification नहीं आ रहा है तो Whatsapp Notification चालू कैसे करें और Whatsapp Notification Problem को कैसे ठीक करें, आइए जान लेते हैं। तो जैसा कि देख सकते हैं, अगर हमें इस फ़ोन में कोई व्हाट्सएप मैसेज करता है तो हमें Whatsapp Notification आने का पता नहीं चलता है, कोई साउंड नहीं आता है और नोटिफिकेशन नहीं आता है। बस यहाँ पर अगर व्हाट्सएप को ओपन करते हैं तो हमें पता चलता है कि मैसेज आया है और मैसेज का ना कोई नोटिफिकेशन आ रहा है, ना कि कोई नोटिफिकेशन साउंड आ रहा है। तो इस प्रॉब्लम को अब ठीक करने के लिए आप व्हाट्सएप से बाहर आइए, उसके बाद अपने फ़ोन में सेटिंग्स को ओपन करिए। सेटिंग्स को ओपन करने के बाद नीचे स्क्रॉल करिए। नीचे स्क्रॉल करके आपको मिलेगा ऐप्स का ऑप्शन, ऐप्स पर क्लिक करिए। आपके फ़ोन में मैनेज ऐप्स या फिर ऐप मैनेजमेंट के नाम से हो सकता है, तो इस पर आप क्लिक करिए। इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर ऊपर ऑप्शन आएगा मैनेज ऐप्स का या फिर ऐप मैनेजमेंट का, इस पर क्लिक करिए। क्लिक करके आएंगे आपके फ़ोन के सारे एप्लीकेशन। उसके बाद नीचे स्क्रॉल करिए और जब आप नीचे आएंगे तो नीचे आकर आपको मिलेगा इस तरीके से यहाँ पर व्हाट्सअप। तो नीचे स्क्रॉल करेंगे, इस तरीके से व्हाट्सअप आपको मिलेगा, व्हाट्सअप पे क्लिक करिए या फिर आप ऐप मैनेजर को ओपन करके सर्च का ऑप्शन देख सकते हैं, इस पर क्लिक करिए। क्लिक करके सर्च करिए व्हाट्सअप, उसके बाद व्हाट्सअप पे क्लिक करिए। उसके बाद आपके सामने कुछ ऐसा पेज यहाँ पर आ जाएगा और अगर आपको ये ऑप्शन नहीं मिलेगा तो आप अपने फ़ोन में होम स्क्रीन पर व्हाट्सएप पर क्लिक करके रखिए, यानी कि लॉन्ग प्रेस करिए। उसके बाद आएगा ऐप इन्फो, ऐप इन्फो पे क्लिक करिए। उसके बाद नीचे स्क्रॉल करके आपको मिलेगा नोटिफिकेशंस, इस पर आप क्लिक करिए। क्लिक करके ऊपर आपको मिलेगा शो नोटिफिकेशन, अगर आपका ये चालू नहीं है तो इसे चालू करिए। उसके बाद चेक करिए, अगर आपके ये नीचे के ऑप्शन चालू नहीं है तो इन सारे ऑप्शंस को चालू करिए कुछ इस तरीके से। जैसा कि देख सकते हैं ये ऑप्शन चालू हो चुके हैं।
तो नीचे स्क्रॉल करिए। अब नीचे आकर शो नोटिफिकेशन अगर आपका चालू नहीं है इसे चालू करिए। ग्रुप नोटिफिकेशंस पे क्लिक करिए। अगर आपका ये चालू नहीं है तो इसे यहाँ से चालू करिए। उसके बाद बैक आइए, मैसेज नोटिफिकेशन पे क्लिक करिए। सेम चेक करिए, अगर ये चालू नहीं है तो इसे चालू करिए। उसके बाद बैक आ जाइए। उसके बाद व्हाट्सअप को ओपन करिए। ओपन करके ऊपर राइट साइड में तीन डॉट पे क्लिक करिए। उसके बाद नीचे सेटिंग्स पे क्लिक करिए। सेटिंग्स पे क्लिक करने के बाद नीचे आपको मिलेगा नोटिफिकेशंस, इस पे क्लिक करिए। क्लिक करके ऊपर राइट साइड में तीन डॉट पे फिर से क्लिक करिए। उसके बाद आएगा रीसेट नोटिफिकेशन सेटिंग्स, इस पे क्लिक करिए। उसके बाद नीचे रीसेट पर फिर से क्लिक करिए। उसके बाद यहाँ से आप बाहर आ जाइए और प्ले स्टोर को ओपन करिए। ऊपर सर्च करिए व्हाट्सअप और चेक करिए अगर कोई अपडेट आया है यहाँ पर तो व्हाट्सअप को अपडेट करिए। अब उसके बाद देख सकते हैं हमारी प्रॉब्लम ठीक हो चुकी है। हम एक मैसेज सेंड करेंगे। तो जैसा कि देख सकते हैं इस तरीके से इस प्रॉब्लम को ठीक करें। वीडियो पसंद आई वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।